काफी सारे प्रयासों के बाद वापस से नीट का रिजल्ट जारी करने पे सुप्रीम कोट ने डिसेजन दिया था जो कि आज जारी होने वाला है आज कब तक रिजल्ट जारी हो जाएगा और क्या इसकी टाइमिंग रहने वाली है सारी बाते आज की वीडियो में हम दिसकस करेंगे प्लस किस तरह से रिजल्ट जारी होगा उसका भी कुछ नियम कानून है उसको भी हम जानेंगे आज की वीडियो में डिसकस करेंगे आज सारी बाते लेट्स स्टार्ट हेलो एब्रीवन, वेल्कम तो इस पारकप क्लास्टिस, इस सुमन्य आदव नीट यूजी, नीट यूजी में आप जानते हूँ कि काफी सारी गड़बड़ी हुई थी इस साल पेपर लीग के मामने सामने आये थे जिसकी वज़ा से सुप्रीम कोट में काफी दिन से पेटिशन चल रही थी, काफी दिन से डिसीजन पेंडिंग था तो कुछ दिन पहले सुप्रीम कोट ने डिसीजन दिया था कि NTA जल से जल अपना दुबारा रिजल्ट घोशित करे ताकि पता चल सके वास्तों में चीटिंग बगएरा हुई है कि नहीं हुआ है इसके लिए सुप्रीम कोट ने ये तरीका निकाला था कि सिटी वाइज और एक्जाम सेंटर वाइज बच्चों के रिजल्ट डिकलेर किये जाएं ताकि ये पता चल सके कि अगर किसी एक्जाम सेंटर पे कोई गरबड़ी हुई है तो उस एक्जाम सेंटर के सारे बच्चों के लिए वो गरबड़ी हुई होगी पेपर लीग के मामने सामने आये हैं तो उस पर्टिकुलर सेंटर पे या उस पर्टिकुलर रूम में हर जगे के बच्चों पे उसका प्रभाव पड़ा होगा या उस सिटी में पड़ा होगा तो इस चीज़ को देखने के लिए ही सुप्रीम कोट ने यह ओडर दिया है कि सिटी वाइस और इग्जाम सेंटर वाइस रिजल्ट जारी किये जाए आज यानि कि 20 जुलाई को दोपहर 12 बजे के बाद आपके रिजल्ट आ जाएंगे जो सिटी वाइस और इग्जाम सेंटर वाइस रिजल्ट है उसमें एक बात सुप्रीम कोट ने कही हुई है कि किसी बच्चे की कोई आइडेंटिटी लीक नहीं की जाएगी बच्चों की आइडेंटिटी नहीं पता होनी चाहिए ताकि कोई बवाल ना हो सके तो आप लोग के लिए आप लोग के पक्ष में एक फैसला सुप्रीम कोट का आया है और आज उसका नतीजा वी आने वाला है तो आप सबको कॉंग्राइट्स बाकी आगे रिनीट होगा या नहीं होगा इसका डिसीजन अभी भी पेंडिंग है मैं कोई फाल्तो वीडियो नहीं बना रही क कि दिसीजन कब आएगा कब नहीं आएगा जब तक कोई चीज़ कंफर्म नहीं हो जाती है जब तक मैं वीडियो नहीं बना रही हो आपके लिए हां बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आती है आप लोग की तो मैं बना देती हूं अधर्वाइस अभी फिलाल कोई डिसीजन ऐस और वापस से जो रिजल्स आ रहा है उसके लिए all the best for you. Bye, take care.